नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। और आज हमारा जो टॉपिक है वो है डिमांड एंड सप्लाई। बड़ा फेमस टॉपिक है, आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा। और Elasticity of Demand के बारे में बात कर लेंगे, यानी कि Elasticity of Demand भी हम यहाँ पे पढ़ लेंगे। तो ये, ये एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं और आमतौर पे इसे कठिन क्वेश्चन में गिनती किया जाता है। आमतौर पे बच्चे जो है ना इसे कठिन क्वेश्चन मानते हैं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि एकदम आसान तरीके से आप तक इसको लेकर चलूं एकदम, और विश्वास रखिए आपको बिल्कुल आसानी से ये याद रह जाएगा, बिल्कुल आसानी से। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं डिमांड एंड सप्लाई में ज़्यादा बिना बात किए हुए। और हमें पता है कि, और I hope कि आप लोगों ने पीछे के जितने वीडियो है उसको आपने देखा होगा और उस पर एग्जाम के क्वेश्चन लगाना शुरू कर दिए होंगे या एग्जाम के क्वेश्चन लगा रहे होंगे। अगर आप नहीं लगा रहे हैं तो ये गलत बात है, ठीक है। एग्जाम आपका बिल्कुल नज़दीक है और ऐसे में अगर आप क्वेश्चन नहीं लगा पाएंगे तो ये दिक्कत है। एग्जाम का question previous year question paper आपका पैरेलली चलना चाहिए, चाहे किसी भी सब्जेक्ट के बारे में आप बात करें, क्योंकि वही जो है ना आपको सिलेक्शन दिलाएगा एग्जाम का क्वेश्चन प्रीवियस ईयर जो हम पढ़ाते हैं। अगर क्वेश्चन लगाएंगे आप तो वो बनता हुआ नजर आएगा, और अगर बनता हुआ नजर आएगा तो आप में एक कॉन्फिडेंस आएगा और जो क्वेश्चन नहीं भी बन रहा है उसको भी आप अलग से पढ़ लेंगे। लेकिन जब एक कॉन्फिडेंस ही एकदम लो रहेगा तो फिर आता हुआ क्वेश्चन भी आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलिए डिमांड एंड सप्लाई की बात कर रहे हैं, मांग और पूर्ति की बात कर लेते हैं। देखिए मांग क्या होता है, मांग डिमांड क्या होता है, ठीक है, डिमांड क्या होता है। तो डिमांड होता है कि जब आप कोई सामान या किसी वस्तु को आप खरीदने के लिए जाते हैं, जब किसी वस्तु को खरीदने के लिए जाते हैं तो वो आपके मन में चल रहा होता है, लेकिन जब आप वस्तु को खरीदने जाते हैं और उस वस्तु का कीमत आपके हिसाब से है, यानी कि आप उतना पे करना चाहते हैं, तो फिर वो वस्तु मांग बन जाता है। एकदम साधारण भाषा में मैंने बताया कि हम खरीदने के लिए गए इस पेन को और ये पेन की कीमत है पचास रुपया और हमको देना है बीस रुपये, तो ये पेन मांग नहीं हुआ। मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा। अगर इस पेन की कीमत हुआ पचास रुपया और हमारे जेब में बीस रुपया है, या फिर हम बीस रुपया देना चाहते हैं, तो ये पेन मांग नहीं होगा। ये पेन मांग तब होगा जब अगला पेन बीस रुपया में बेचने को तैयार हो जाए, हम बीस रुपया में खरीदने के लिए तैयार हो जाए और हमारी ये ज़रूरत है, तभी ये पेन मांग बन, बन, बन जाएगा, डिमांड बन जाएगा। और इसी को मैंने परिभाषा में क्या लिखा है वो देखिए, जब कोई उपभोक्ता निश्चित समय के दौरान, मतलब एक निश्चित समय में निश्चित कीमत पर निश्चित मात्रा में सामान खरीदता है तो वह मांग है। ध्यान रखिएगा, हर चीज का यहाँ पे ध्यान रखा गया है कि बाय सर्टेन क्वांटिटी, सर्टेन यहाँ पे क्वांटिटी की बात है, गुड्स की बात है, सर्टेन टाइम किसी निश्चित समय में एंड ए डिफिनिट प्राइस, जो वो निगोशिएट करके अपने, अ, प्राइस को तय किया है उस पर अगर मिल रहा है तो डिमांड है, अगर नहीं मिल रहा है तो नहीं है। जैसे मान के चलो कि अभी ठंडे का समय है तो हमें स्वेटर चाहिए, तो ठंडी में यानी कि निश्चित समय में हमें स्वेटर चाहिए।
ठीक है। तो ठंडी में स्वेटर चाहिए, लेकिन हमें 500 रुपया में स्वेटर चाहिए, 500 रुपया में, और मन में रखा हुआ हूं मैं 500, तो 500 या 500 के आसपास का जो स्वेटर होगा वही मेरे लिए डिमांड बनेगा, क्योंकि उतना ही मैं खर्चा कर पाऊंगा। लेकिन उसी जगह पे कोई स्वेटर अगर 1500 रुपया का रखा हुआ है तो मेरे लिए वो डिमांड नहीं बनेगा, किसी और के लिए वो बन सकता है। मेरी बात समझ में आ रहा है? तो 1500 का स्वेटर मेरे लिए डिमांड नहीं बनेगा बेटा, लेकिन किसी और के लिए वो डिमांड बन सकता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो ये चीज है यहाँ पे ध्यान देने वाली बातें जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो डिमांड बनेगा कोई भी प्रोडक्ट, वो तभी बनेगा जब एक सर्टेन टाइम में हमें उसकी ज़रूरत है और एक सर्टेन प्राइस पे हम उसको पा लेंगे, तभी वो डिमांड बनेगा, नहीं तो डिमांड में नहीं रहेगा। पक्का? चलिए अब आगे, ये तो हो गया डिमांड कि डिमांड कब होता है, ठीक है ना। दूसरी बात आते हैं कि लॉ ऑफ डिमांड, यानी कि डिमांड का नियम क्या कहता है। तो देखो, डिमांड का नियम कहता है कि जैसे जैसे प्राइस, ठीक है ना, जैसे जैसे प्राइस में बढ़ोतरी होगी डिमांड किसी प्रोडक्ट का आ, कम होगा एंड वाइस वर्सा। और अगर डिमांड किसी प्रोडक्ट का प्राइस कम होगा, यानी कि rise in price demand of goods fall and क्या बोलते हैं, प्राइस में अगर कमी आएगी तो डिमांड ऑफ गुड्स क्या होगा, बढ़ेगा। यानी कि अगर कीमत में बढ़ोतरी होती है तो डिमांड कम हो जाता है, और कीमत में अगर घटोतरी होती है तो डिमांड बढ़ जाता है। ये एक बड़ा ही यूनिवर्सल रूल है, लेकिन अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट का जो बात है उसको भी हम यहाँ पे समझेंगे, तब इस जो यूनिवर्सल लॉ है उसके ऊपर में बात करेंगे। देखिए थोड़ा सा मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करता हूं और एक मैप के साथ हम आपको बताते हैं। यहां पे हमने आपको कहा, ध्यान रखिएगा, हमने आपको कहा कि अगर प्राइस अगर प्राइस बढ़ता है, प्राइस बढ़ता है तो गुड्स का डिमांड जो है ना, डिमांड डिमांड जो है ना क्या होगा, घटेगा। और अगर प्राइस घटता है तो डिमांड क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये पॉइंट को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। लेकिन ये तब होगा जबकि सब कुछ नॉर्मल चल रहा हो, सब कुछ नॉर्मल चल रहा हो। लेकिन पॉइंट यहां पर यह है कि अगर किसी भी चीज में परिवर्तन हो तो ये जो नियम है वो बदल जाएगा। अब आप बोल रहे हैं कि किसी चीज का मतलब क्या, तो किसी चीज का मतलब है, एग्जाम्पल देखिए, इनकम। अगर इनकम में परिवर्तन हो जाए, अगर आप बीस हजार रुपया कमाते हैं और पचास हजार कमाने लगे, तो जो चीज आप डिमांड में आपके नहीं था वो आप डिमांड में आ जाएगा। यानी कि 500 का स्वेटर पहले आप डिमांड में था, अब 1500 का स्वेटर भी आप डिमांड में ले लेंगे, क्योंकि आपकी इनकम क्या हो गई है, इंक्रीज हो गई है। ध्यान रखिएगा। तो आमदनी बढ़ने से, और ये साधारण देखो इकोनॉमी नहीं पढ़ा रहे आप, अपने जेब से आप समझिए ना।
कि कैसे आमदनी बढ़ता है तो खर्चे भी बढ़ जाते हैं, और अननेसेसरी या फिर नेसेसरी जो भी आप समझे वैसे वैसे सामान आपके पास इकट्ठा होने लगता है जो कि पहले नहीं था, यानी कि इनकम जिस समय नहीं था वो नहीं था, तो वो सामान की जरूरत क्या उस समय नहीं थी? वो सामान की जरूरत उस समय हो सकता है थी, लेकिन आपकी इनकम नहीं था इसलिए कोई सामान उस समय आपके पास नहीं था। अब क्या है कि आपकी इनकम बढ़ गई है तो सामान जो है ना आपके पास आ गया है जो कि पहले नहीं था। एग्जाम्पल, हमारे पास पहले साइकिल था, तो क्या उस समय गाड़ी नहीं थी पूरे भारत में? क्या उस समय गाड़ी डिमांड में नहीं था? क्या उस समय गाड़ी चलता नहीं था? बिल्कुल गाड़ी डिमांड में था, बिल्कुल गाड़ियां चलती थी, सब कुछ होता था, लेकिन हमारे लिए वो डिमांड में नहीं था क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं था, तो हम अपने सारे काम अपने साइकिल के द्वारा करते थे। सिंपल। अब जब आमदनी आपकी बढ़ जाती है थोड़ा सा, तो आप मोटर बाइक ले लेते हैं। उस समय क्यों नहीं मोटर बाइक लिए? क्योंकि उस समय आपकी आमदनी नहीं थी, तो मोटर बाइक आपके आ, आ, डिमांड में नहीं था। अब आपकी आमदनी बढ़ गई है तो मोटर बाइक आपकी डिमांड में आ गया। बात समझ में आ रहा है? तो आमदनी जैसे जैसे बढ़ती है खर्चे भी बढ़ते हैं, और जब आमदनी बढ़ती है तो डिमांड ऑफ लॉ जो है ना वहां पर थोड़ा सा कमजोर हो जाता है, थोड़ी सी बदलाव आ जाती है उसमें। पक्का। आगे इन्वायरमेंट, वातावरण। वातावरण में क्या होगा, ये नीचे भी हो सकता है ऊपर भी हो सकता है। वातावरण में क्या होगा कि ठंडी खत्म हो गई और गर्मी आ गई, तो ये बात मान के चलिए सौ प्रतिशत कि ठंडी का कपड़ा जो है ना, ठंडी का कपड़ा अब डिमांड में नहीं होगा, अब मांग में नहीं होगा, मांग नहीं होगा ठंडी का कपड़ा। किस लिए मांग में नहीं होगा? क्योंकि अब ठंडी खत्म हो गई है, गर्मी आ गई है, तो अब मांग में कूलर, पंखा, एसी ये सब मांग में आने लगेंगे, और आपके स्वेटर, मफलर, आपके वायलर ये सब मांग में नहीं रहेगा, इसकी बिक्री नहीं होगी या लिस्ट होगी। समझ गए? तो इन्वायरमेंट के चेंज होने से भी आपके डिमांड में चेंज हो जाता है। चलिए, मार्केट ट्रेंड, मार्केट ट्रेंड को भी चेंज होने से आपकी डिमांड में चेंज हो जाता है। खास करके आप देखते हैं कि फैशन में आप देखते हैं कि हर कुछ दिनों में कुछ ना कुछ चीज़ें बदल जाती है, पहना पहनने में या फिर एसेसरीज में या कुछ और चीज़ों में, ठीक है ना। तो अगर वो ट्रेंड में नहीं है तो फिर ये बद... नहीं काम में आएगा, मतलब आप ऐसा नहीं यूज करेंगे, ट्रेंड में नहीं है तो, ठीक है ना। तो ट्रेंड के हिसाब से भी डिमांड बदलता है। कोई पुराने ट्रेंड जिसको आप नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप नहीं खरीदेंगे क्योंकि ये तो ओल्ड हो गया, ठीक है, जिसको ओल्ड फैशन बोलते हैं। हाँ, बहुत पुराने की बात करें यानी कि सेवेंटीज या फिर सिक्सटीज या फिफ्टीज़ की बात करें तो वो वापस से एक बार फैशन में आ चुका है तो उसको लोग खरीद रहे हैं।
जैसे पोल्का डॉट के जो कपड़े हैं वो लोग कुछ दिन पहले तक खरीद रहे थे, अभी शायद वो फैशन से आउट हो गया हो या I don't know, लेकिन वो बहुत ज़्यादा प्रचलन में था पोल्का डॉट का कपड़ा। तो ये बात भी आप समझिएगा थोड़ा सा, ठीक है। चलिए, पॉलिसी ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के किसी नीति के कारण भी डिमांड और सप्लाई में परिवर्तन आ सकता है। और गवर्नमेंट का ये नीति जैसे जीएसटी है ना, तो जीएसटी एक अलग तरीके का टैक्स था जिसको समझने में लोगों को तीन चार साल लग गया। अब वो चूंकि चल रहा है तो उसके कारण भी डिमांड और सप्लाई पे बहुत ज़्यादा परिवर्तन आया। नोटबंदी, नोटबंदी हुआ, लोगों के जेबे से नोट जाकर के बैंक में चला गया और बैंक एक लिमिटेड नोट दे रही थी, तो लोगों के धंधे चौपट हो गए, वहां भी डिमांड सप्लाई प्रभावित हो गया, ठीक है। प्राइस ऑफ कमोडिटी, ठीक है, तो प्राइस ऑफ कमोडिटी ये तो सिंपल पॉइंट है कि प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड घटेगा, प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़ेगा, तो ये तो सिंपल है, तो इसके बारे में बात नहीं करेंगे। तो ये जो अदर थिंग्स है ना, ये इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, खास करके गवर्नमेंट की पॉलिसी और आपका इनकम, ये दो चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट है जो आपको जो है ना आपके डिमांड पे सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। ये दो चीज़ें, गवर्नमेंट की पॉलिसी और आपका इनकम। और इनकम नंबर वन है। इनकम अगर बढ़ जाएगा ना तो ये बात समझ लीजिए, एक बचपन में कहानी पढ़े थे कि ये एक पिता अपने बच्चे के साथ जा रहा था और एक गुब्बारा जो है ना वो शायद मान के चलो कि पचास पैसे में गुब्बारा मिल रहा था, तो वो गुब्बारा अपने बच्चे के लिए नहीं खरीद पाता है क्योंकि उसके पास पैसे नहीं होते हैं। लेकिन जब वो कहीं से कमा के आता है और फिर से अपने बच्चे के साथ कहीं जा रहा होता है तो गुब्बारे से एक नहीं पांच गुब्बारा खरीदता है, जबकि गुब्बारे की कीमत एक रुपये हो गई है। तो किस लिए ये ऐसा हुआ और किस लिए वो डिमांड बना? क्योंकि उसके जेब में पैसा है। अगर पैसा नहीं होता तो वो चीज़ें डिमांड में नहीं बनती, जैसा कि पहले उसको पचास पैसे में होने के बावजूद डिमांड में नहीं बना था, ठीक है ना। तो पैसा यानी कि इनकम बहुत बड़ा आ, साधन होता है किसी भी चीज़ के डिमांड में बनने और नहीं बनने का। तो ये एक डिमांड के बारे में आप समझ लीजिएगा। और डिमांड का बड़ा साधारण नियम है कि आमदनी बढ़ने से डिमांड बढ़ती है और आमदनी घटने से डिमांड घट जाती है। दूसरा कि आ, डिमांड का जो यूनिवर्सल लॉ है वो है प्राइस बढ़ने से डिमांड क्या होता है, बढ़ जाता है, और प्राइस सॉरी प्राइस बढ़ने से डिमांड घट जाता है और प्राइस घटने से डिमांड बढ़ जाती है किसी वस्तु का। और इसको हम एक ग्राफ से देखते हैं, ठीक है, एक ग्राफ से देखते हैं, आप लोग भी इस ग्राफ को बना लीजिएगा, ठीक है। देखो ये ये जीरो है, एक्स वाई आप जानते हैं, और डिमांड का जो कर्व होता है ना हमेशा डाउनवर्ड होता है, ये बात आप हमेशा याद रखिएगा, ये डी है। डिमांड का कर्व हमेशा क्या होगा, डाउनवर्ड होगा, और यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया है। तो demand curve is always always downward, नीचे की तरफ होगा, डाउनवर्ड होगा, हमेशा नीचे की तरफ होगा, याद रखिएगा। ये जो है ना डिमांड कर्व हमेशा क्या होगा, नीचे की तरफ होगा। अब यहाँ पर देखिए, मैं एक छोटा सा इसमें बनाता हूं, देखो समझ में आया? नहीं समझ में आया? बताते हैं। देखो ये है आपका प्राइस, ये क्या है आपका, ये है प्राइस, और ये क्या है, क्वांटिटी है, क्वांटिटी किसी भी चीज की क्वांटिटी है, ठीक है। तो यहां पर देखना, यानी कि P1 price पे, P1 price को हम दस रुपया दे दिए, दस रुपया में यानी P1 price पे जो क्वांटिटी का डिमांड है मार्केट में वो है आपका Q1, ठीक है। Q1 का मतलब दस रुपया में दस रुपये किलो अगर आप बेचते हैं तो मार्केट में बीस केजी का डिमांड है। कितने केजी का डिमांड है? बीस केजी का। लेकिन यही अगर बीस रुपया हो जाता है, बीस रुपए, और यहाँ पे हम इसको, इसका नामाकरण कर देंगे क्या, P2, इसका नामाकरण करेंगे P2, तो अगर बीस रुपए किलो हो जाता है तो उसका डिमांड मार्केट में कितना हो जाता है, यहाँ पे कर देता हूँ Q2 और पंद्रह रुपया, Q2 और पंद्रह रुपया, ठीक है। और ये Q1 है, Q1 और बीस रुपया। तो ध्यान रखिएगा, जब P1 price था यानी कि दस रुपया किलो बिक रहा था तो बाजार में कितना डिमांड था, बीस रुपया। लेकिन जब यही P2 price हो गया यानी कि कीमत बढ़ गई और बीस रुपये किलो हो गया कोई सामान, तो बाजार में डिमांड घट के कितना रह गया, पंद्रह रुपया। तो यानी कि प्राइस बढ़ने से डिमांड क्या होती है, घट जाती है। कब? अगर अदर थिंग्स रिमेन सेम रहे तो, ठीक है। तो प्राइस बढ़ने से डिमांड घट जाती है, क्वांटिटी का जो डिमांडेड है मार्केट में वो घट जाती है जब आप प्राइस बढ़ाते हैं, और प्राइस घटने से डिमांड बढ़ जाती है। तो जरा घटने वाला एक दूसरे कलर से अगर हम बता दें तो कुछ ऐसा बनाएंगे, मैं <clears throat> कुछ ऐसा बनाऊंगा। देखो प्राइस को और घटा दिया, प्राइस को और घटा दिया तो डिमांड देखो कहाँ चला गया, डिमांड यहाँ चला गया, यहाँ इस जगह पे। तो अगर प्राइस को घटा करके हम पांच रुपया कर दिए तो डिमांड कहाँ हो गया, बीस से यहां पे कर देता हूं मैं इसको पच्चीस, ठीक है, बीस से क्या हो गया, पच्चीस हो गया। तो ध्यान रखिएगा जब पांच रुपया पे यानी कि P1 P2 और इसको कर देता हूं मैं P3, P3 कम हो गया और ये है Q3, Q3 और कितना हो गया पच्चीस, यानी कि जैसे ही पांच रुपये किलो प्राइस आया डिमांड मार्केट में कैसे हो गया, पच्चीस किलो का डिमांड आ गया, है ना। Quantity in KG, quantity in KG और प्राइस पर केजी, प्राइस पर केजी। तो इस फिगर को आप बना लीजिएगा, इस फिगर को क्या करेंगे आप बना लेंगे। अब आगे बात करते हैं हम थोड़ा सा शिफ्ट ऑफ डिमांड में, डिमांड का जो शिफ्ट होता है उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। चलिए मैं आगे बढ़ता हूं, है ना। देखिए <clears throat> यहां पे है मांग वक्र में बदलाव, शिफ्ट इन डिमांड कर्व। क्या होता है, मांग वक्र में बदलाव तब होता है जब मांग में परिवर्तन होता है, ठीक है ना। और वो कैसे परिवर्तन होगा, तो जो कि पहले हम लोगों ने बात किया कि अगर आय में परिवर्तन हो, सरकार की नीति बदली हो, अगर बाजार का रुख बदला हो, तो ऐसे करके परिवर्तन हो सकता है। तो इस परिवर्तन को भी एक हम अपने आ, क्या बोलते हैं, आ, ग्राफ से देखते हैं। देखो ये जीरो है, ठीक है। और आप जानते हैं कि डिमांड कर्व हमेशा कैसा होता है, डाउनवर्ड होता है। तो एक डिमांड कर्व हम यहां से ऐसे बनाएंगे, ये हमारा डिमांड कर्व है एक, और एक डिमांड कर्व हम बनाएंगे यहां पे, और ये दोनों क्या हमारा डी है, डी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये हमारा क्या है, प्राइस है, प्राइस है, और ये हमारा क्या है, क्वांटिटी है, क्वांटिटी है, ठीक है ना, क्वांटिटी है, पक्का। चलो अब यहां पे मैं थोड़ा सा छोटा लेता हूं और इससे कुछ करने की कोशिश करता हूं। देखो मान के चलो कि इस प्राइस पे, यानी कि इस प्राइस पे डिमांड मार्केट में यहां है, ठीक है, डिमांड मार्केट में यहाँ है, और ये प्राइस क्या है वो मैं आपको बस राउंड फिगर में इसको बोलता है, बोलते हैं हम P1 और इसको बोलता हूं मैं Q1, यानी कि डिमांड यहाँ है इस प्राइस पे। अब क्या हुआ ध्यान रखिएगा, और यहाँ पे प्राइस बढ़ गया, प्राइस बढ़ गया, प्राइस बढ़ गया। मैं यहाँ पे दूसरा कलर ले लूं प्राइस बढ़ने का, ठीक है। प्राइस बढ़ गया और ये P2 हो गया, तो यहाँ पे डिमांड कहाँ चलाया, इस जगह पे, यानी कि Q2 पे आ गया, Q2 पे। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा बड़ा गौर से, मैंने कहा कि डिमांड में शिफ्ट हो रहा है, तो डिमांड में कहाँ शिफ्ट हो रहा है वो देखिए। अगर अगर आमदनी बढ़ गई, अगर आमदनी बढ़ गई तो क्या होगा, इसी प्राइस पे, इसी प्राइस पे डिमांड जो है ना वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। देखो यहाँ पे P1 price पे ही डिमांड कहाँ चलाया, यहां चलाया। यानी कि अगर मैं P1 price को पांच रुपये मान लूं तो पांच रुपये किलो में जो कि पहले डिमांड था Q1, यानी कि पहले डिमांड था 20 केजी का, 20 केजी का, अब आमदनी बढ़ गया तो आमदनी बढ़ते ही ध्यान रखिएगा ये डिमांड कहां चलाया, डिमांड चलाया 20 से 25 केजी में, 25 केजी में। बात समझ में आया? चलिए ठीक है, दूसरा कलर एक और लेता हूं और फिर मैं आपको समझाता हूं एक और चीज। अब देखिए P2 price, P2 price का कीमत मान के चलिए कि इसको हम कर देते हैं पांच रुपया है तो इसको आठ रुपया। जैसे ही आठ रुपया किए डिमांड घट करके Q2 पे आ गया, यानी कि 20 से किस कितना पे आ गया, मान के चलो 18 पे आ गया, 18 रुपया पे आ गया, ठीक है, 18 रुपया, अठारह, सॉरी अठारह केजी पे आ गया क्वांटिटी। लेकिन यहां पे एक और ध्यान रखना, आमदनी आपकी बढ़ गई है तो क्या होगा, आमदनी जैसी बढ़ी तो आठ रुपया में भी, आठ रुपया में भी देखो यहाँ पे, यहाँ यहाँ आकर के डिमांड के आ, आ, मार्केट को करेगा, यानी कि आठ रुपया में भी अब कितना चाहिए, बाईस केजी चाहिए, बाईस केजी। तो ध्यान रखना ये जो मैंने बनाया है इसको बड़े गौर से समझना। मैंने कहा P1 price पे यानी पांच रुपए किलो पे जो पहले से डिमांड था मार्केट में वो 20 किलो था, लेकिन जैसे ही आमदनी बढ़ा पांच रुपया प्राइस पे ही अब डिमांड कितना मार्केट में आ गया, 25 किलो का, यानी कि अब अब लोग 25 किलो मांग रहे हैं। ठीक उसी तरीके से जब कीमत बढ़ी यानी आठ रुपया हो गया, तो आठ रुपया में मार्केट में अट्ठारह किलो का डिमांड था, लेकिन आमदनी बढ़ी तो उसी आठ रुपया में मार्केट में बाईस किलो का डिमांड हो गया। यानी कीमत बढ़ी लेकिन आमदनी बढ़ने से भी डिमांड में थोड़ा सा चेंजेज आया। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ध्यान रखिएगा। तो ये बात आप जब इनकम बढ़ जाती है ना, जब इनकम में बढ़ोतरी होती है इनकम में, तो बाजार में डिमांड क्वांटिटी की बढ़ जाती है, ठीक है ना। बाजार में डिमांड क्वांटिटी की क्या होती है, बढ़ जाती है। जैसे कि अभी देखो मार्केट में कितने सारे प्रोडक्ट हैं और सब के सब बिक रहे हैं। आज से 20 साल पहले की बात करो तो उस समय इतने सारे प्रोडक्ट भी नहीं थे, लोगों के पास पैसे भी नहीं थे, और वो प्रोडक्ट भी जो थे मार्केट में वो भी बड़ा मुश्किल से बिक पाता था, ठीक है, बड़ा मुश्किल से बिक पाता था। लेकिन अब मार्केट में उससे 10 गुना ज़्यादा प्रोडक्ट है, आपको मालूम है। रोज़ नया नया स्टार्टअप हो रहा है, नए नए प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं, ठीक है ना, और वो भी मार्केट में चल रहा है। तो इसका मतलब है कि लोगों की आमदनी बढ़ी है, इसलिए प्रोडक्ट का मांग भी मार्केट में क्या हो गया, बढ़ गया है, यानी खपत भी बढ़ गया है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो ये क्या है, शिफ्ट इन डिमांड है, शिफ्ट शिफ्ट इन डिमांड है ये, ध्यान रखिएगा, ये शिफ्ट इन डिमांड है। और ये शिफ्ट जरूरी नहीं है कि पॉजिटिव हो, शिफ्ट निगेटिव भी हो सकता है अगर इनकम कम हो जाए। मैं निगेटिव शिफ्ट एक बनाता हूं, ठीक है, अगर इनकम कम हो जाए, ये डी है। अब ये निगेटिव शिफ्ट है, और जब निगेटिव शिफ्ट को हम यहाँ पे बनाने की कोशिश करते हैं तो हम किस तरीके से देखते हैं वो देखो, निगेटिव शिफ्ट में बना रहा हूं, देखो कैसे बनते हैं। देखो इसी आठ रुपया पे आमदनी अब कम हो गई है, आमदनी मान के चलो कम हो गई है, तो ये देखो कहां पर जाकर के डिमांड अटकता है, डिमांड अटकता है पंद्रह पंद्रह के जी पे। इसी आठ रुपया पे डिमांड पंद्रह के जी पर अटक रहा है क्योंकि आमदनी कम हो गई। इसी आठ रुपया पे नॉर्मल तरीके से, यानी कि जब सब कुछ ठीक था तो डिमांड अटकता था अट्ठारह किलो पे, और इसी आठ रुपया पे जब इनकम बढ़ गया तो डिमांड अटक रहा है कहाँ, बाईस रुपया पे। बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। और P1 का भी अगर प्राइस हम इसके हिसाब से करें तो देखो ये यहाँ पे अटकता है, कहाँ अटकता है जरा मैं आपको एक बार बताऊं। देखो इस जगह पे देखना, इस जगह पे अटकता है, ठीक है ना, साढ़े अठारह किलो मान लो या उन्नीस किलो मान लो, ठीक है। ये तो इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा और एक इतना आ, क्या बोलते हैं, घबराइए वो नहीं हो जाइएगा, ठीक है। ये जो बीच वाला है इसको हमने मानक माना और इससे इनकम को हमने बढ़ाया तो यहाँ पे डिमांड का स्लोप आया, और इससे इनकम को हम घटाया तो यहाँ पे डिमांड का स्लोप आया। और इस स्लोप के साथ हम क्या देख रहे हैं कि चीज़ें कैसी वर्क करती है, इस स्लोप के साथ चीज़ें कैसे वर्क करती है, इसको बड़े गौर से समझिएगा, तब आपको शिफ्ट ऑफ डिमांड समझ में आ जाएगा। और इस शिफ्ट ऑफ डिमांड किस लिए होता है, आपकी इनकम में परिवर्तन हो, गवर्नमेंट के किसी नीति में परिवर्तन हो, उस सब कारण से ये शिफ्ट ऑफ डिमांड हमें देखने को मिलता है।
तो नॉर्मली अगर डिमांड की हम बात करें तो क्या होता है कि प्राइस बढ़ने से डिमांड कम होती है, प्राइस घटने से डिमांड बढ़ जाती है। लेकिन शिफ्ट ऑफ डिमांड जो है ना, इनकम के बढ़ने या घटने, गवर्नमेंट की नीतियों में परिवर्तन होने से भी होता है। तो ये शिफ्ट ऑफ डिमांड का पूरा का पूरा क्या है, ग्राफ है। पक्का, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, आगे बढ़े। चलो अब लॉ ऑफ सप्लाई की बात करेंगे, यानी कि अब हम लोग बात करेंगे मांग के नियम, सॉरी पूर्ति के नियम के बारे में। पूर्ति का नियम, आपूर्ति के नियम के बारे में बात करेंगे। ये तो हम लोग डिमांड के बारे में बात कर रहे थे। तो लॉ ऑफ सप्लाई क्या कहता है, बड़ा सिंपल है लॉ ऑफ सप्लाई के बारे में। वो ये है कि जितना ज्यादा कीमत बढ़ेगा सप्लायर मार्केट में उतना ज्यादा माल छोड़ेगा। अच्छे तरीके से समझिएगा, जितना ज्यादा कीमत बढ़ेगा सप्लायर मार्केट में उतना ही ज्यादा माल को क्या करेगा, सप्लाई करेगा, जितना ज्यादा कीमत बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि कीमत बढ़े हुए कीमत पर अगर सप्लायर माल का सप्लाई ज़्यादा करता है तो उसकी इनकम बढ़ जाती है, उसकी प्रॉफिट बढ़ जाती है। यही मांग का नियम है, ये इसी को मांग का नियम कहते हैं कि कीमत जितनी अधिक होगी आपूर्ति की मात्रा उतनी ही अधिक होगी, और कीमत कम होने से लोग जो है ना दबा के रख लेते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें, जैसे मैं किसान हूँ तो अगर कीमत गेहूं जैसे उपजाया मैंने या फिर कुछ और सामान उपजाया और कीमत उसकी नहीं मिल रही है और वो ख़राब होने का आइटम नहीं है, उसको हम रिजर्व प्रिजर्व करके रख सकते हैं अपने पास, और मेरे पास ऐसा संसाधन है तो हम अगले साल तक उसको रख सकते हैं कि रख लेंगे। किस लिए रख लेंगे? और रखते ही हम लोग, और किस लिए रख लेंगे? क्योंकि जिस दिन कीमत बढ़ेगी उसी दिन हम बाजार में निकाल देंगे उसको, क्योंकि हमको आमदनी ज़्यादा चाहिए। तो कीमत बढ़ने से बाजार में सप्लाई बढ़ जाती है क्योंकि इनकम ज़्यादा चाहिए लोगों को, ठीक है। और कीमत कम रहेगा तो बेचेगा ही नहीं, नहीं नहीं इस कीमत पे तो नहीं बेचेंगे, बेचेगा ही नहीं। तो इसी को बोलते हैं मांग का, सॉरी पूर्ति का नियम, लॉ ऑफ सप्लाई। ये बड़ा सिंपल है, ये बहुत होता है, हर जगह होता है, ठीक है ना, बहुत होता है ये, हम आप सब करते हैं। मैं किसान हूं, हम तो करते हैं कि गेहूं उपजाते हैं हम, आ, आ, कोई भी सामान उपजाते हैं और अगर मार्केट में अच्छा रेट नहीं मिल रहा है तो हम नहीं बेचते हैं, हम उसको रखे रहते हैं और रख करके और जब जिस समय रेट बहुत अच्छा हो जाता है उस समय बेचते हैं, ये हम करते हैं। हाँ, कुछ लोग की पैसे की ज़रूरत होती है, ये इस पे देखो, ये भी तो एक्सेप्शन यहाँ भी है, तो अगर किसी को पैसे की ज़रूरत है तो वो बेच लेगा, किसी की पैसे की ज़रूरत है तो वो बेच लेगा, ये अलग बात है। लेकिन नॉर्मली मांग का नियम यही कहता है, ठीक है ना, जो हमने आपको समझाया। चलिए ठीक है, अब ये क्या कहता है इसका भी एक ग्राफ हम आपको बताते हैं, और ठीक है, और उसके बाद संतुलन का भी ग्राफ बनाएंगे। तो संतुलन का ग्राफ क्या होता है कि जितना आपूर्ति और मांग बराबर होती है यहाँ पे, यानी कि इसका मतलब है कि आपूर्ति जितना वस्तु की हो रही है उतनी ही वस्तु की मांग भी की जा रही है, या जितनी वस्तु की मांग है उतनी ही वस्तु की आपूर्ति की जा रही है। एक मिनट, इसको हम थोड़ा सा एक ग्राफ पे देखते हैं और फिर हम आपको अच्छे तरीके से उसको पूरा समझाएंगे, पूरा पूरा समझ में आपको आएगा एकदम बढ़िया से, ठीक है। दो ग्राफ बनाएंगे यहाँ पे, दो ग्राफ बनाता हूं मैं, देखो ये जीरो है। हमने क्या कहा था कि डिमांड हमेशा डाउनवर्ड होता है, लेकिन जब बात करेंगे सप्लाई का तो सप्लाई हमेशा अपवर्ड होगा। सप्लाई हमेशा क्या होगा? अपवर्ड होगा। मैं एस लिख देता हूं, हमेशा अपवर्ड होगा सप्लाई, ऑलवेज ऑलवेज अपवर्ड होगा। और ये क्या है बेटा? एज you know price, और ये क्या है बेटा? एज you know quantity. ये क्वांटिटी है, प्राइस है, सिंपल। मैं यहां पे कर देता हूं पांच रुपया, यहां पे कर देता हूं दस रुपया, यहां पे कर देता हूं पंद्रह रुपया, ठीक है। चलिए नीचे में आ, मैं आपको यहां पे कर दूंगा पंद्रह के जी, तीस के जी, मतलब इसके हिसाब से कर लेंगे हम, ठीक है। तीस के जी और पैंतीस के जी, पैंतीस के जी, ठीक है ना। अब चलिए, अब हम एक छो, छोटा सा बनाते हैं किस तरीके से सप्लाई बदलता है वो देखते हैं। अगर पांच रुपया कीमत है, पांच रुपया कीमत है किसी भी प्रोडक्ट का, ये प्राइस है या क्वांटिटी है, तो मार्केट में वो प्रोडक्ट जो है ना दस किलो जाएगा। क्वांटिटी है बेटा, दस किलो जाएगा। पांच रुपया अगर कीमत है तो दस किलो जाएगा। लेकिन वही कीमत अगर यहां पे दस रुपया हो गया, दस रुपया यानी कीमत दुगना हो गया, तो प्रोडक्ट मार्केट में कितना जाएगा? प्रोडक्ट मार्केट में जाएगा लगभग अट्ठारह किलो। और वही कीमत अगर पंद्रह रुपया हो गया तो प्रोडक्ट मार्केट में कितना जाएगा? प्रोडक्ट का सप्लाई मार्केट में लगभग तीस किलो। तो कहने का मतलब यह है कि पांच रुपया था तो मार्केट में वही सामान दस किलो मिल, मिल रहा था, लेकिन जैसे ही दस रुपया कीमत हुआ मार्केट में वही सामान अट्ठारह किलो मिलना शुरू हो गया, क्योंकि लोग बेचना शुरू कर दिए, क्योंकि उनको मुनाफा दिखने लगा तो वो बेचने लगे। तो मांग का नियम यही कहता है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा वैसे वैसे क्वांटिटी भी क्या होगी, मार्केट में सप्लाई ज्यादा होगा। और मांग का नियम क्या कहता है, ये ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट है, यानी कि प्रत्यक्ष संबंध है, है ना, इनवर्स नहीं है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट है, ठीक है ना, सीधा संबंध जिसको बोलते हैं, सीधा संबंध है, सीधा संबंध। सीधा संबंध किसके किसके बीच में है, तो प्राइस और क्वांटिटी का। लेकिन डिमांड में कैसा संबंध आपने देखा, इनवर्स रिलेशन आपने डिमांड में देखा, इनवर्स। मैं यहां पे एक डिमांड का भी कर दूं, जैसा कि आप जानते हैं कि डिमांड हमेशा क्या होता है, डाउनवर्ड होता है, तो डी हो गया, ठीक है। अब डिमांड का भी हम कर लेते हैं यहाँ पे एक छोटा सा, देखो ये प्राइस है, ये क्वांटिटी है, ठीक है, ये क्वांटिटी है। और यहाँ पे हम आपको थोड़ा सा इसका प्राइस तय कर देते हैं, क्या है, पाँच, दस, पंद्रह, ठीक है। और यहाँ पर भी हम कर ले क्या, पंद्रह, तीस, पैंतीस, ठीक है ना। चलिए अब पंद्रह, तीस, पैंतीस है तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे क्या चल रहा है वो देखिए, अगर पांच रुपया अगर कीमत है तो डिमांड देखो, डिमांड देखो कहाँ चला गया, कितना क्वांटिटी का डिमांड है। लेकिन अगर पंद्रह रुपया कीमत है तो क्वांटिटी का डिमांड देखो, ठीक है, क्वांटिटी का दिमाग कहाँ आ गया, उन्नीस रुपया या बीस रुपया पे मान के चलो, बीस रुपया पे बीस किलो, ठीक है। तो पंद्रह रुपये किलो जैसे ही प्राइस अप हुआ मार्केट में क्वांटिटी जो डिमांड था वो क्या हो गया, कम हो गया। तो ये क्या है, विपरीत संबंध है, विपरीत संबंध है, विपरीत संबंध किसके किसके बीच में विपरीत संबंध है बेटा, तो प्राइस और क्वांटिटी के बीच में विपरीत संबंध है। अब एक ऐसा भी स्थिति आती है जब इक्विलिब्रियम की स्थिति आती है, यानी कि संतुलन की स्थिति आती है, वो क्या होता है वो जरा एक बार देखते हैं। देखो वो एक बार देखते हैं हम, ठीक है, वो एक बार देखते हैं वो क्या स्थिति है। तो स्थिति कुछ ऐसा है कि जब मांग और पूर्ति दोनों जो है ना, यहाँ पर देखो ये यहाँ पे डिमांड है, डी है, ठीक है, और ये यहाँ पे एस है, ठीक है। एस को मैं दूसरे कलर से कर दूं, ठीक है, एस को मैं दूसरे कलर से कर दूं, ये एस है, है ना, ठीक है। तो ये एस है, ये डी है। आप जानते हैं कि डिमांड हमेशा डाउनवर्ड होता है और सप्लाई हमेशा अपवर्ड होता है। तो यहां पर देखिए प्राइस वराइस का जो भी कहानी है, लेकिन एक ऐसा प्राइस है, एक ऐसा प्राइस है जहां पे ध्यान रखिएगा, जहां पे आप देख रहे हैं कि डिमांड और सप्लाई दोनों जो है ना इक्वल है, इक्विलिब्रियम है। यानी कि मान के चलो कि ये प्राइस है और ये क्वांटिटी है, ठीक है, क्वांटिटी है, यहां भी कर देते हैं पंद्रह, यहां कर देते हैं तीस और यहां कर देते हैं पैंतीस, यहां कर देते हैं पांच, यहां कर देते हैं दस, यहां कर देते हैं पंद्रह, यहां कर देते हैं बीस, ठीक है, एक एग्जाम्पल। तो पंद्रह रुपया में ध्यान रखना, पंद्रह रुपया में जितना सामान यहां पर देखो, इस जगह पे देखो, जितना सामान डिमांड बन रहा है, देखो ये डिमांड बन रहा है ना, उतना ही सामान सप्लाई भी बन रहा है। यानी कि पंद्रह रुपया पे डिमांड और सप्लाई इक्विलिब्रियम की स्थिति में है, तो इसको बोलते हैं हम संतुलन की स्थिति। अब आप बोलेंगे सर यहां तो पंद्रह रुपया में नहीं, तो ये एक एग्जाम्पल के तौर पे हमने लिया है बस ग्राफ को समझाने के लिए। तो समझिए, ग्राफ को समझिए कि संतुलन की स्थिति तब आती है कि एक ऐसी कीमत जिसमें जितना ज्यादा मार्केट में डिमांड है उतना ही सप्लाई भी है, लेकिन जब मांग की बात आती है कि मांग का नियम क्या कहता है, तो मांग का नियम कहता है कि मांग का, डिमांड का नियम कहता है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा वैसे वैसे डिमांड कम होगा। और पूर्ति का नियम क्या कहता है, पूर्ति का नियम यह कहता है कि जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा वैसे वैसे मार्केट में क्वांटिटी भी बढ़ेगी। और ये तीनों मैंने यहां पे बना दिया। ये है आपके सप्लाई, लॉ ऑफ सप्लाई, ये लॉ ऑफ सप्लाई है, ये लॉ ऑफ डिमांड है, ठीक है, और ये इक्विलिब्रियम यानी कि बराबरी का स्थिति है, संतुलन का स्थिति है, संतुलन का स्थिति है, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा आई होप, है ना। और यही डिमांड और आ, आ, क्या बोलते हैं, सप्लाई है, ये डिमांड है, ये सप्लाई है और ये इक्विलिब्रियम है। पक्का, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट की तरफ ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि संतुलन कब है, जब आपूर्ति और मांग बराबर हो, जो बात मैंने बताया। तो इसका मतलब है कि आपूर्ति की जा रही वस्तुओं की मात्रा बिल्कुल वैसे ही है जितने की मांग की जाती है। ये मैंने अच्छे तरीके से लिखा है, समझा तो मैंने अच्छे तरीके से बना ही दिया है। चलिए, कुछ बड़े बड़े इकोनॉमिक्स है, उन लोगों ने कुछ बात कही है, वो मैं बताता हूं। जेबी से ने कहा है आपूर्ति अपनी मांग खुद बनाती है, और कीन्स ने कहा है मांग अपनी आपूर्ति खुद बनाती है, ठीक है। अब यहां पे ध्यान रखिएगा, जेबी से और कीन्स दोनों को समझाता हूं मैं बड़े अच्छे तरीके से। जेबी से क्या कहते हैं कि आपूर्ति अपनी मांग खुद बनाती है, यानी कि मार्केट में आपूर्ति कर दो सामान का, वो डिमांड बन जाएगा। लेकिन कीन्स इनसे अलग है, ये थोड़ा ट्रेडिशनल है। वो क्या कहते हैं कीन्स कि नहीं, जो मार्केट का डिमांड होगा उस वैसा ही सप्लाई होगा, वैसा ही पूर्ति भी होगा, कीन्स कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे कीन्स तो बिल्कुल अपनी जगह पे सही है और एकदम बिल्कुल सही है कि जिसका मांग होगा उसकी पूर्ति करना शुरू कर देंगे। लेकिन जेबी से जो है ना, ये थोड़ा सा एग्रेसिव है। एग्रेसिव जानते हैं किस लिए है, इनके स्टेटमेंट से पता चलता है। एग्रेसिव इसलिए है क्योंकि ये कहते हैं कि सामान बना के बाजार में छोड़ दो, अपने आप वो मांग क्रिएट कर लेगा। तो अब मांग तो क्रिएट अपने आप वो नहीं कर पा रहा है, सीधा बात ये है। यहाँ पे लिखते हैं खुद बनाती है, खुद नहीं बनाती है। कैस क्या है इसके पीछे लॉजिक वो मैं बताता हूँ। तो करते क्या है लोग कि जेबी से को फॉलो करना शुरू किए आजकल, और सामान बना बना करके मार्केट में ला करके रख दिए, और उसके बाद उसका मार्केटिंग करना शुरू कर दिए, और मार्केटिंग ऐसा किए आपके दिलो दिमाग पे ऐसा छाप छोड़ दिए कि ये सामान तुम्हारे पास नहीं हो तो तुम कुछ नहीं हो, ये सामान नहीं है तो तुम जिंदा रहने के लायक नहीं है, ये नहीं है तुम्हारे पास तो तुम क्या हो। और जब ऐसा मार्केटिंग आपके ऊपर रख देता है तो फिर आप जा करके उसको ले लेते हैं या फिर उसका डिमांड आप बना लेते हैं। तो आपूर्ति पहले से कर दिया, अब डिमांड बनाना है तो मार्केटिंग।
ठीक है, शाहरुख खान जो गाड़ी चलाएगा एकदम, हाँ, देखो ये शाहरुख खान गाड़ी चलाया है कितना बढ़िया है, ठीक है ना। और जबकि सच में वो अब गाड़ी ड्राइव खुद से कभी करता ही नहीं है, उसका ड्राइवर गाड़ी ड्राइव करता है, लेकिन गा-, गाड़ी शाहरुख खान चलाएगा, 10 लाख की गाड़ी होगी और वो मार्केट डिमांड में आ जाएगा, क्योंकि उसका शाहरुख जो है ना क्या करेगा, ऐड करेगा। और सच्चाई है कि शाहरुख खुद 3-4 करोड़ की गाड़ी पे चढ़ते हैं, 10 लाख की गाड़ी तो उसका नौकर भी ना चढ़ता होगा मेरे हिसाब से। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये चीजें आप समझने की कोशिश कीजिएगा। आजकल हो क्या रहा है कि सामान को बाजार में दे दे रहे हैं और उसके बाद ऐड करा करके उसको डिमांड में परिणत, परिवर्तित कर दे रहे हैं। लेकिन किन्स क्या, आ, इसकी, इन, इनकी जो स्टेटमेंट है वो काम का नहीं है। अरे इनकी स्टेटमेंट तो हमेशा से काम में था, आगे भी रहेगा हमेशा से। ये तो यूनिवर्सल लॉ है कि जैसा बाजार का मांग होगा वैसा पूर्ति होगा, ये यूनिवर्सल लॉ है और इसको कभी आप काट नहीं सकते हैं कि बाजार का जो डिमांड बनेगा अगर वो पूर्ति नहीं हुआ तो वो सामान महंगा हो जाएगा, और जैसे ही महंगा हो जाएगा तो मांग का नियम, सॉरी पूर्ति का नियम लागू हो जाएगा और लोग सामान बना बना करके बाजार में डालना शुरू कर देंगे। तो कीन्स तो एवरग्रीन है। ये जो जेबी से साहब है ये आजकल बहुत तेजी से चल रहे हैं पिछले 15 20 50 सालों से, क्योंकि लोगों के नज़र में ऐड करा करके उसको डिमांड बना रहे हैं। ठीक है, पक्का, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एंगल वक्र ये क्या कहते हैं, किसी वस्तु या सेवा पर घरेलू घरेलू व्यय घरेलू आय के साथ कैसे भिन्न होता है, यानी कि Engel describe how household expenditure on the particular goods और services vary with the household income. ये तो बड़ा आसान बात है, ये क्या लिखा आपको समझ में आया? हम आपको बताते हैं क्या लिखा। पता नहीं ये इतना कठिन शब्द क्यों इकोनॉमी में प्रयोग करते हैं, हमसे सोचो ना, हम बताते हैं, बड़ा आसान करते हैं आपकी बातों को। मतलब तुम्हारी इनकम बढ़ गई है तो तुम्हारे घर में चीज़ों की अलग अलग वेराइटी हो जाएगी, यही बात है। मतलब तुम्हारी इनकम कम थी तो तुम्हारे घर में कोई दा आया काम करने नहीं आएगी, मतलब जो काम करने वाली आती वो नहीं आएगी, तुम खुद से काम करोगे। तुम्हारे घर का इनकम कम है तो तुम साइकिल चलाओगे, तुम्हारे घर का इनकम कम है तो तुम सस्ते कपड़े पहनोगे, तुम्हारे घर का इनकम कम है तो तुम हर चीज़ वैसा ही करोगे एक लिमिट में। इनकम बढ़ गया तो तुम्हारा कपड़ा जो है ना, जूते नाइकी के हो जाएंगे, कपड़े लुइस फिलिप या फिर जो बड़े महंगे महंगे ब्रांड का नाम आप जानते हैं वो हो जाएगा। मेरे को तो नहीं पता क्योंकि महंगे ब्रांड मैंने खरीदता मतलब नहीं है पैसे मेरे पास। तो ये पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। तो जैसे ही पैसे आने लगते हैं आपके पास जो है ना चीज़ें वापस आने लगती है, यानी कि पैसा आने के साथ ही महंगे कपड़े, महंगे जूते, महंगे हर चीज़, गाड़ियाँ और ये सब आना शुरू हो जाता है। तो वही बात इन्होंने कहा कि अगर हाउस होल्ड की एक्सपेंडिचर किसी पार्टिकुलर गुड या सर्विसेज पे बदल जाता है उसके इनकम के हिसाब से, ठीक है, बदल जाती है, है ना। चावल खा रहा है पहले 20 रुपये, 22 रुपये, 25 रुपये किलो वाला, इनकम हो गया तुम्हारे पास महीने का लाख रुपया कमा रहे हो, अब तुम्हारे घर में चावल आ रहा है 70 रुपये किलो वाला।
ठीक है, यही एंगल साहब ने कहा है, इसमें कहीं कोई बात नहीं है विशेष। चलिए ठीक है, मांग पूर्ति की बात हम लोगों ने कर लिया। अब हम लोग बात करते हैं different types of good goods और उस गुड्स का क्या कहानी है, ये भी बात यहाँ पे हम आपके साथ में कर लेंगे। तो देखिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ गुड्स में सबसे पहले होता है नॉर्मल गुड्स। नॉर्मल गुड्स वैसा गुड्स होता है जो आमदनी के साथ बढ़ने के साथ मांग भी बढ़ जाती है, जैसे वस्त्र, घरेलू उपकरण, भोजन वगैरह। जैसे जैसे आमदनी होगी आप अलग अलग प्रकार के भोजन करना शुरू करेंगे, अलग अलग तरह के कपड़े हो जाएंगे। आमदनी बढ़ने के साथ आपको जो है ना ऑफिस जाने के अलग कपड़े, जिम जाने के अलग कपड़े, शाम में घूमने के अलग कपड़े और रात में सोने के अलग कपड़े, आ, क्या बोलते हैं पार्टी में यानी कि शादी के फंक्शन में पहनने का अलग कपड़ा, आ, कि कोई जन्मदिन है तो उसमें पहनने का अलग कपड़ा, किसी के इंगेजमेंट है तो उस दिन पहनने का अलग कपड़ा, किसी की आ, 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 क्या बोलते हैं मर गया है कोई तो वहां जाने का अलग कपड़ा। तो ये बहुत सारे कपड़े सिर्फ फंक्शन के लिए है और नॉर्मली जो पहनने के लिए वो अलग कपड़ा, मतलब घर पे पहनने के लिए अलग कपड़ा। तो ये समझ लीजिए कि तो कपड़े इतने सारे हैं, मेरे को तो पागल हो जाएंगे हम, ठीक है। घरेलू उपकरण वगैरह भी देखते हैं। अब घरेलू उपकरण आप एक छोटा सा कूलर से काम चला लेते हैं या फिर आप आ, किसी चीज़ से काम चला लेते हैं क्योंकि आपकी इनकम नहीं है। जैसे ही इनकम आपकी बढ़ती है वैसे ही अब कूलर नहीं एसी चाहिए, उसके बाद ये वाला लाइट नहीं वो वाला लाइट चाहिए, ठीक है। घर में ऐसा दरवाज़ा नहीं वैसा दरवाज़ा चाहिए, बात समझ में आ रहा है ना। कर्टेन ऐसा नहीं वैसा वाला चाहिए, ठीक है। आ, चादर जो है ना वो दूसरा तरीके की चाहिए, कालीन अलग तरीके की चाहिए, सोफा अलग तरीके, तो हर चीज़ बदल जाती है इनकम के साथ। तो ये सामान्य सामान के साथ ऐसा होता है। उसके बाद एक है कंपिटिटिव गुड्स या सब्स्टिट्यूट गुड्स, जिसको हम प्रतिस्पर्धी सामान या स्थानापन्न सामान कहते हैं। ये क्या होता है, तो ये कंपिटिटिव गुड इसलिए कहलाता है क्योंकि किसी एक सामान की कीमत बढ़ जाने पर दूसरे सामान की बिक्री बढ़ जाती है और उस सामान की कीमत घट जाती है। एग्जाम्पल, अगर कॉफ़ी की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो फिर उसका स्थानापन्न बड़ा आसान है कि हम चाय पीना शुरू कर देते हैं, और चाय पीना शुरू, क्योंकि कॉफ़ी की कीमत बहुत बढ़ गई है तो चाय पियेंगे, चूंकि पीना तो है। अब कोई सिगरेट पी रहा है, सिगरेट पी रहा है खूब, चेन स्मोकर जिसको बोलते हैं, और फिर उसकी कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गई, तो अब स्मोकिंग करना तो नहीं छोड़ेगा, अब पैसा है नहीं जेब में तो बीड़ी पीना शुरू कर देगा। ऐसा आपने देखा है? जरूर देखा होगा, मैंने बहुत को देखा, ठीक है, कि महंगे महंगे शराब पीते थे, सिगरेट भी देखा, महंगे महंगे शराब भी, कि महंगे महंगे शराब पीते थे, नौकरी छूट गई, रिटायर हो गए, खास करके आर्मी पर्सन। अब वहाँ पे तो आपके पास उतना पेंशन है नहीं कि आप कैंटीन से जाकर के उसी शराब का बोतल ले आए, तो पाउच खरीद के पी रहे हैं।
ठीक है, तो ये बात भी आप ध्यान में आप रखिएगा। चलिए, तो कमोडिटी गुड्स में क्या होता है, कॉम्पिटिटिव गुड्स या सब्स्टिट्यूट गुड्स में क्या होता है कि अगर आप सब्स्टिट्यूट गुड्स है और कोई एक गुड्स जिसका आप आदी हो चुके हुए महंगा हो गया तो आप सब्स्टिट्यूट गुड्स की तरफ आ, क्या बोलते हैं, शिफ्ट कर जाएंगे। जैसे कोई जेल पेन से लिखना पसंद करता है और जेल पेन अगर महंगा है, उसके पास पैसा नहीं है, तो वो आ, क्या बोलते हैं, इंक पेन, बॉल पेन से लिखना शुरू कर देगा अगर जेल पेन महंगा है तो। और जानते हैं बॉल पेन एक रुपया में आ जाता है, वो लिखो फेंको वाला, और जेल पेन शायद महंगा आता है, वो आप बताएंगे हमें। ठीक है, तो यही सब एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है। इसको बोलते हैं कॉम्पिटिटिव गुड्स, है ना। महंगे शराब के जगह पे पाउच पीना, आ, सिगरेट के जगह बीड़ी पीना, बॉल पेन के जगह gel pen, sorry gel pen के जगह बॉल पेन का प्रयोग करना, कॉफ़ी के जगह चाय का प्रयोग करना, ये सब सब्स्टिट्यूट गुड्स है एक दूसरे का। और ऐसे सब्स्टिट्यूट गुड्स आप जानते हैं बहुत सारे हैं, ठीक है ना, तो उसको कॉम्पिटिटिव गुड्स या सब्स्टिट्यूट गुड्स कहते हैं। चलिए, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे एग्जाम में कि सब्स्टिट्यूट गुड्स क्या होता है, तो जिसका इजीली सब्स्टिट्यूशन उपलब्ध हो, जिसका इजीली विकल्प उपलब्ध हो बाजार में, उसको सब्स्टिट्यूट गुड्स कहते हैं, जिसका इजीली विकल्प उपलब्ध हो। कंप्लीमेंट्री गुड्स, इसको पूरक वस्तु बोलते हैं, संपूरक या पूरक वस्तु, यानी एक के बिना दूसरे का यूज नहीं कर सकते हैं। जैसे इंक और पेन, कार और पेट्रोल, एक के बिना दूसरे का यूज नहीं कर सकते। तंबाकू और सिगरेट, ठीक है, एक के बिना दूसरे का यूज नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या है, संपूरक सामान है, यानी कंप्लीमेंट्री गुड्स हैं, एक के बिना दूसरे का यूज नहीं कर सकते हैं। शराब और चखना, ये संपूरक कंप्लीमेंट्री है, है ना, चखना चाहिए बेटा, नहीं तो नहीं जाएगा अंदर। बहुत लोग तो नमक से शराब पी लेते हैं, नहीं होता पैसा क्या करेगा, शराब पीना है तो नमक चाट के शराब पी लेते, वो भी एक तरीके का चखना है, ठीक है, चखना मतलब चखना, समझ रहे हो ना। चलिए, तो इसको क्या बोलते हैं, संपूरक, एक के बिना दूसरा नहीं। और यहाँ पे संपूरक में अगर एक नहीं होगा तो दूसरा चलेगा भी नहीं, मुश्किल हो जाएगा। इंक नहीं रहेगा तो कैसे कलम चलेगा, ठीक है, यही बात आप ध्यान रखिएगा। एक होता है गिफिन वस्तु। गिफिन वस्तु क्या होता है, जो मांग के नियम को लागू नहीं होता, जिसके ऊपर मांग का नियम, मांग का नियम लागू नहीं होगा। और मांग का नियम क्या है कि कीमतें बढ़ने से वस्तु की मांग घट जाती है, और यहाँ पे कीमतें बढ़ेगी तो वस्तु की मांग बढ़ जाती है। इसको गिफिन गुड्स बोलते हैं कि कीमत जितना बढ़ेगा वस्तु का मांग उतना ज़्यादा बढ़ जाएगा। कैसे, जैसे नमक, ये गिफिन गुड्स है, इस पे मांग का नियम लागू नहीं होता है, चाहे कीमत कितना भी हो उसको लोग खरीदेगा ही, उसका कीमत कीमत कितना भी बढ़ जाए उसकी मांग कम नहीं होगी नमक की, क्योंकि बिना नमक के खाना नहीं बनेगा। पुरानी शराब, पुरानी शराब जितना पुरानी होती है उतना ही ज़्यादा महंगा होता है, उतना ही उसकी डिमांड होती है।
ठीक है। और भी गिफेन गुड्स में आप बहुत सारे एग्जाम्पल यहां दे सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, एक होता है इंफीरियर गुड्स। इंफीरियर यानी कि निम्न कोटि के समान, निम्न कोटि का। ये क्या होता है कि इनकम बढ़ने से आ, क्या बोलते हैं, उस सामान के प्रति जो है ना लगाव आपका कम हो जाएगा, यानी कि आय के साथ नकारात्मक संबंध है, विपरीत संबंध है। कैसे बताते हैं हम आपको। मान के चलो कि पहले आप साइकिल चलाते थे, आपकी साइकिल, ठीक है, आपकी आमदनी बढ़ गई, अब आप क्या चला रहे हैं, बाइक, बाइक चला रहे हैं, मोटर बाइक, मोटर बाइक चला रहे हैं। अब साइकिल आपके लिए क्या हो गया, इंफीरियर गुड्स। आपके पास मान के चलो पैसे नहीं थे तो उस समय आपके पास जो जूता था, मान के चलो कैंपस का जूता था, अब आपके पास बहुत पैसे आ गए, बहुत, तो बहुत महंगा ब्रांड का जूता आपने ले लिया, कोई बहुत बड़ा ब्रांड, कैंपस भी ब्रांड है लेकिन कोई बहुत बड़ा ब्रांड का जूता, मान के चलो कि मैं हमेशा नाइकी बोलता हूं तो हो सकता है कि आप इसका जूता सात आठ हज़ार रुपया में आता होगा। तो पहले आप कैंपस के जूते खरीदते थे, पंद्रह सौ रुपया में बढ़िया जूता आ जाता था, आप खुश थे कैंपस पहन के, आपके पास पैसा आ गया, अब पाँच हज़ार से कम का जूता आप नहीं पहनेंगे, तो कैंपस आपके लिए निम्न कोटि का वस्तु हो गया। आपके पास पहले कार था मारुति 800, मारुति 800, ठीक है, अब आपके पास पैसा आ गया, अब आपके पास है मान के चलो कि कोई एक कार आ, आ, क्या बोलते हैं, चार छल्ला वाला, क्या नाम बोलते हैं, चार छल्ला वाला, पता नहीं नाम नहीं याद आ रहा है, चार छल्ला वाला। तो अब मारुति 800 आपके लिए गिफिन चीज हो गई, सॉरी इंफीरियर हो गई। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि नकारात्मक संबंध होता है, जब आय बढ़ने लगती है तो उस सामान का आपका मांग जो है ना एकदम समाप्त हो जाता है। तो अब कैंपस आप नहीं मांगेंगे, साइकिल पे आप नहीं चढ़ेंगे, मारुति 800 पे आप नहीं चढ़ेंगे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आप नहीं जाएंगे, आपकी इनकम बढ़ गई है, अब आपकी इज्जत का सवाल है, तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट से धक्का खाते हुए कैसे जाएंगे? तो आप कैसे जाएंगे? तो आप जाएंगे अपने फेरारी से। इनकम बहुत हो गया तो फेरारी खरीद सकते हैं, ठीक है। चार छल्ला वाला का नाम अभी तक याद नहीं आया हमको, ठीक है ना। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, है ना। तो ये है आपका इंफीरियर गुड्स, निम्न कोटि का सामान। तो गुड्स आपने देखा एक नॉर्मल सामान होता है, आमदनी बढ़ने से उस सामान की मांग जो है ना उस पर परिवर्तन होने लगता है, एक नॉर्मल सामान होता है। दूसरा होता है कॉम्पिटिटिव सामान या सब्स्टिट्यूट सामान, जो इजीली मार्केट में सब्स्टिट्यूट है। अगर आप की आमदनी कम हो गई है तो दूसरे की तरफ आप सब्स्टिट्यूट हो सकते हैं, या एक सामान महंगा हो गया है तो आप दूसरे की तरफ जा करके शिफ्ट हो सकते हैं, सिगरेट की जगह बीड़ी पी सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद एक कम्प्लीमेंट्री गुड्स मैंने बताया, जिसमें कि शराब के साथ चखना होना जरूरी है। उसके बाद हमने आपको एक बताया आ, क्या बोलते हैं, गिफेन गुड्स, जो कि मांग के नियम को लागू नहीं करता है, जैसे पुरानी शराब या नमक वगैरह एग्जाम्पल मैंने बताया। एक होता है इंफीरियर गुड्स, आमदनी बढ़ने के साथ उस गुड्स से आप मुंह मोड़ लेते हैं, ये भी बात मैंने आपको बताया। पहले पाउच पीते थे, अब बहुत पैसा आ रहा है तो अब आप क्या पियोगे, बताओ नाम बताओ एक आध को, मुझको नहीं याद है महंगा शराब का, ओल्ड मॉन्क, पता नहीं जो भी होगा महंगा वाला शराब का नाम बताना, ठीक है। जॉनी वॉकर है ना, वो पियोगे अब तुम, है ना। चलिए ठीक है, तो ये बात हम लोगों ने डिमांड एंड सप्लाई के साथ हम लोगों ने कर लिया। अब एक्सेप्शन भी है लॉ ऑफ डिमांड का। एक्सेप्शन क्या है? तो एक्सेप्शन सबसे पहले गिफेन गुड्स है, जिसके बारे में बात की है कि वो लॉ ऑफ डिमांड को नहीं मापता है। स्टेटस सिंबल गुड्स, ये एक्सेप्शन है, इसका डिमांड और सप्लाई पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो रॉयल्स की गाड़ियां हैं वो वो स्टेटस सिंबल है, उसकी मांग पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, वो डिमांड सप्लाई से ऊपर है, इकोनॉमिक्स से ऊपर है वो। वैसे ही कुछ कुछ चीज़ें हैं जो इकोनॉमिक्स के ये लॉ ऑफ डिमांड से बहुत ऊपर है। इमरजेंसी में यहाँ पे लॉ ऑफ डिमांड कोई काम नहीं करता है। दो सौ रुपया में भी एक बोतल सर आ, क्या बोलते हैं, एक एक लीटर अगर पानी मिलेगा तो तुम खरीदोगे, क्योंकि अगर ज़रूरत है किसी को, कोई प्यासे मर रहा है तो। बीस रुपया की बोतल तुम दो सौ रुपये दो हज़ार में भी खरीद सकते हो उस समय पे, ठीक है। चलिए, डॉक्टर के यहाँ जाते हो और आप ये ना सोचते हो कि डिमांड और लॉ क्या है, वहाँ पे सब खत्म हो जाता है। फैशन, फैशन भी जो है ना डिमांड, लॉ ऑफ डिमांड का थोड़ा सा एक्स्ट्रा चलता है, लेकिन इसमें काम आ जाता है। नेसेसरी गुड्स, ये इमरजेंसी या नेसेसरी गुड्स की एक ही जैसी बात है, है ना। जैसे खाना, जो बेसिक नीड है खाने का, उतना तो तुम लोगे ही कैसे भी, अगर नहीं होगा तो तुम भूखे रहोगे और कमा करके उस खाने को खाने की कोशिश करोगे, लेकिन उसकी मांग तुम्हारे यहाँ बनी रहेगी, ठीक है ना। तो ऐसा है, तो कुछ ऐसे हैं जो एक्सेप्शंस है, बाकी हमने आपको अच्छे तरीके से समझा दिया है, खूब अच्छे से समझा दिया है। अब चलिए, अब चलते हैं प्राइस इलास्टिसिटी पे। प्राइस इलास्टिसिटी, ये प्राइस इलास्टिसिटी क्या होती है वो हम आपको बताते हैं। देखिए प्राइस इलास्टिसिटी क्या होती है, इसका परिभाषा ही एग्जांपल में क्वेश्चन पूछ लिया है कि Elasticity of Demand क्या होता है कि percentage change in quantity demanded, percentage change in price, ठीक है। इसको अगर मैं अच्छे तरीके से समझूं तो मैं आपको बताता हूं, यहां पे देखिए क्या है ये, ठीक है। Elasticity of Demand, इसको हम ईडी लिख सकते हैं, ईडी, Elasticity of Demand की बात करें, इसको हम ईडी लिख सकते हैं, ईडी। ईडी क्या है कि आपने कितना मांग किया, परसेंटेज चेंज, परसेंटेज चेंज, कितना परसेंट आपके डिमांड में चेंज आया है, इन डिमांड, ठीक है। और क्या उसी के हिसाब से आपके आ, क्या बोलते हैं पूर्ति में भी चेंज आया है क्या, कितना परसेंट डिमांड में चेंज आया है क्या, सॉरी पूर्ति प्राइस में भी चेंज आया है क्या, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। तो इसको हम यहाँ पे बाय में परसेंटेज चेंज in price. ध्यान रखिएगा क्या कहता है वो हम आपको बताते हैं अच्छे तरीके से। डिमांड और प्राइस को इन्होंने इस तरीके से बांटा है, इस तरीके से डिवाइड किया है। इसलिए डिवाइड किया है कि ये ये कहना चाहते हैं, ध्यान रखिएगा, ये ईडी Elasticity of Demand ये कहना चाहते हैं कि अगर आपके डिमांड में 20% का चेंज आया, 20% का चेंज आया तो प्राइस में, प्राइस में कैसा चेंज आएगा, प्राइस पे क्या असर होगा, या प्राइस के 10% कम होने से, मान के चलो प्राइस 10% कम होने से डिमांड कितना परसेंट बढ़ा, ठीक है, डिमांड कितना परसेंट बढ़ा, इस तरीके से समझिए, ठीक है ना। एक यहां पे एक बताता हूं, एक, ठीक है, पहला, पहला नियम कि अगर प्राइस, अगर प्राइस में 10% का चेंज होता है तो डिमांड में 20% की बढ़ोतरी होती है। दूसरा, अगर प्राइस में 10% की चेंज होता है तो डिमांड में 10% की ही बढ़ोतरी होती है, 10% की बढ़ोतरी होती है। तीसरा, अगर प्राइस में, मैं यहां पे आपको बताता हूं अच्छे तरीके से समझाता हूं सब, ठीक है, अगर प्राइस में, प्राइस में 10% के चेंज आता है, यानी 10% कम होता है तो, तो डिमांड भी, तो डिमांड भी क्या हो जाएगा, डिमांड में और कमी आ जाएगी। यह भी हो सकता है कि डिमांड और कम हो जाए, ठीक है, 20% की कमी हो जाए। या फिर अगर प्राइस में चेंज कैसा भी हो, प्लस माइनस कुछ भी हो change, plus minus plus minus plus minus minus plus minus plus minus plus, ठीक है, कैसा भी प्राइस में चेंजेस हो, डिमांड पे कोई फर्क नहीं है, कोई फर्क नहीं है, कोई फर्क नहीं, डिमांड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे प्राइस कुछ भी बढ़, बढ़ जाए घट जाए, डिमांड उतना ही रहने वाला है। तो ये जो है इसको आप समझिएगा, इसको अगर आप समझेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा, यानी कि डिमांड और प्राइस, प्राइस में कितना चेंज होने से डिमांड पे कितना फर्क पड़ता है, चाहे प्राइस में प्लस चेंज हो चाहे माइनस चेंज हो, इससे कोई फर्क नहीं है, चेंज हो रहा है, निगेटिव चेंज है कि पॉजिटिव है ये अलग बात है। तो प्राइस में निगेटिव चेंज हो या पॉजिटिव चेंज हो इससे फर्क नहीं पड़ता है, डिमांड में क्या चेंज हुआ, पॉजिटिव हुआ या निगेटिव हुआ, और उसको जब कैलकुलेट करते हैं तो हम क्या कहते हैं, ईडी, Elasticity of Demand. तो हम ये देखते हैं कि कितने टाइप्स के Elasticity of Demand है और किस किस तरीके से फर्क पड़ता है। तो मुझे लगता है कि यहां पर ये चीजें आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको हम नोट्स की तरफ लेके चलते हैं और एक एक को अच्छे तरीके से समझाते हैं, ठीक है। यही बात मैंने आपको यहां पे बोला कि चेंज इन डिमांड यानी कि परसेंटेज चेंज इन डिमांड जो है ना, प्राइस में कितना चेंजेस लाता है उसको हमको ध्यान में रखना है। तो अगर उसके तरफ थोड़ा सा बात करें तो हम सबसे पहले क्या देखते हैं, एक आपके पास है ED equals to one, ED equals to one है, ठीक है ना, यानी कि E equals to one या ED equals to one. ED equals to one का मतलब ये होता है, ध्यान से समझना, ED equals to one का मतलब ये होता है कि अगर प्राइस में प्लस माइनस दस परसेंट का चेंज आया, नीचे हमेशा प्राइस है, प्राइस में प्लस माइनस दस परसेंट का चेंज आया तो मान समझ लीजिए कि डिमांड में भी दस परसेंट का ही चेंज आएगा। और ये कटके के जब वन आता है तो इसका मतलब है कि वो जो वस्तु है वो इकाई लोचदार मांग है, यानी कि इसको यूनिट इलास्टिक डिमांड बोलते हैं, यूनिट इलास्टिक डिमांड। एग्जाम में क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं, ईडी इक्वल्स टू क्या, तो यूनिट इलास्टिक या इलास्टिक। क्यों इलास्टिक? कि जितना ज्यादा प्राइस में कमी हुआ उतना ही ज्यादा डिमांड बढ़ा, उतना ही 10% प्राइस कम हुआ तो 10% ही डिमांड। यहां पे परसेंट की बात हो रही है बेटा, ये नहीं कि जैसे पांच से दस रुपया से प्राइस हो गया पांच रुपया तो 50% की कमी आ गई, ठीक है ना प्राइस में। यहां पे ध्यान रखिएगा, तो डिमांड में भी 50% की ही बढ़ोतरी होनी चाहिए। समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक है। चलिए, तो वही बात कह रहे हैं कि जितना ज्यादा प्राइस कमेगा, जितना परसेंट, उतना ही परसेंट डिमांड अगर बढ़ेगा तो वो हो जाएगा आपका इलास्टिक डिमांड, और वो ED equals to one होता है, यानी कि E equals to one होता है। ED equals to one हमेशा आपको लिखा जाता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इलास्टिसिटी इक्वल्स टू वन, ठीक है। चलिए अगला क्या कहता है, ये समझ में आ गया ना कि इलास्टिक डिमांड क्या है, जितना प्राइस में चेंजेज उतना ही डिमांड में भी चेंजेज होगा। अगला पॉइंट कहता है, ध्यान रखिएगा, इलास्टिक ये था यूनिक इलास्टिक और ये है इन इलास्टिक। इन इलास्टिक यानी कि बेलोचदार। ये बेलोचदार क्या है, ये होता है E less than one. E less than one का मतलब होता है कि अगर, अगर यहां पे बताता हूं, अगर प्राइस में, अगर प्राइस में प्लस माइनस दस परसेंट का चेंज आता है, दस परसेंट का चेंज आता है तो डिमांड में प्लस माइनस पांच परसेंट का चेंज आएगा। यानी कि प्राइस अगर 10 परसेंट कम होता है तो डिमांड पांच परसेंट ही बढ़ता है, या प्राइस अगर 10 परसेंट बढ़ता है तो डिमांड में पांच परसेंट की ही कमी होती है। तो वैसे को कम लोचदार कहा जाता है, कम लोचदार। और ये क्या होगा, one by two. One by two का मतलब एक बटा दो हो गया ना, पांच बटा दस, तो ईडी लेस देन क्या हो जाएगा, ईडी लेस देन वन हो जाएगा, जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो वैसे इसको बोलते हैं बेलोचदार, यानी कि यू इन इलास्टिक या लेस इलास्टिक। और ईडी इक्वल्स टू वन वो क्या था, यूनिट इलास्टिक, वो क्या था, यूनिट इलास्टिक। और एक होता है बहुत ज्यादा लोचदार, यानी कि लोचदार होगा, वो यूनिट इलास्टिक था। यूनिट इलास्टिक का मतलब होता है कि एक इकाई ही आगे बढ़ा, जितना हुआ उतना सब कुछ बराबर। और इलास्टिक का मतलब है कि अगर प्राइस में कमी हुआ जितना परसेंट, उससे ज्यादा परसेंट डिमांड बढ़ेगा। जैसे कि मान के चलो कि प्राइस में प्लस माइनस दस परसेंट का चेंज हुआ तो डिमांड प्लस माइनस बीस परसेंट होगा, और इसको हम क्रॉस करते हैं तो दो होता है, और दो का मतलब ED is greater than दो, sorry one, ED is greater than one, इसका मतलब यही हुआ। यानी कि इसका मतलब यह हुआ कि अगर प्राइस में दस परसेंट की कमी हुई तो जो आ, मांग है वस्तु का वो बीस परसेंट तक बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा? बीस परसेंट तक। तो क्या हो गया? वो लोचदार हो गया। यानी कि एक ऐसा वस्तु है जो थोड़ा सा भी प्राइस कम होता है तो उसकी मांग बढ़ जाती है दुगना या उससे ज्यादा, यानी कि ईडी इक्वल्स टू वन हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, एक है ईडी, सॉरी ईडी वन से बड़ा है, तो एक हमने क्या होता है ईडी इक्वल्स टू वन। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जितना प्राइस बढ़ा या घटा उतना ही डिमांड बढ़ा या घटा वस्तु का। एक होता है ईडी लेस देन वन, यही बात बताया ना मैंने आपको, ईडी तो लेस देन वन का मतलब ये होता है कि प्राइस के ज्यादा घटने से भी डिमांड पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, तो वो हमेशा वन होगा। देखो प्राइस दस परसेंट घटा लेकिन डिमांड पे पांच परसेंट का ही फर्क आया, तो प्राइस के ज्यादा घटने से डिमांड पे ज्यादा फर्क नहीं आया, यानी कि कम फर्क आएगा, तो ईडी लेस देन वन हो जाएगा और वो होगा कम लोचदार, कम लोचदार। और एक होता है पूरा लोचदार, तो पूर्ण जो लोचदार होता है उसमें क्या होता है कि प्राइस के थोड़ा सा भी कम या ज्यादा होने से मांग पे बहुत ज्यादा फर्क यानी कि बढ़ जाएगा या बहुत ज्यादा घट जाएगा, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा। ठीक है, दस परसेंट प्राइस में बढ़ोतरी हुई, मांग में बीस परसेंट की कमी हो गई, या दस परसेंट प्राइस में बढ़ोत कमी हुई, मांग में बीस परसेंट की बढ़ोतरी हो गई, तो ईडी ग्रेटर देन वन, एक से ज्यादा है, तो वो हो जाएगा लोचदार। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दो और आगे आपको मिलेगा, और एक है perfect inelastic. Perfect inelastic का मतलब होता है E equals to zero, E equals to zero, एकदम जीरो है। जीरो का मतलब क्या होता है? पूरी तरह से बेलोचदार, पूरी तरीके से बेलोचदार है। इसमें क्या होगा कि कीमत जो भी हो, मांग की मात्रा हमेशा वही रहती है, कीमत चाहे जो हो। यानी कि अगर कीमत में प्लस माइनस दस परसेंट का बढ़ोतरी हो रहा है तो मांग जो है ना वो जितना है उतना ही रहेगा। अगर सौ मांग है तो सौ ही रहेगा। फिर प्लस माइनस यहाँ पे परसेंट की बात करते हैं, अट्ठारह परसेंट कर दो, मांग वही रहेगा, वही रहेगा। ठीक है, इसमें मांग वही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, और ये पूरी तरीके से बेलोचदार, बेलोचदार है, तो ई इक्वल्स टू जीरो है, यहाँ पे कोई कैलकुलेशन नहीं। तुम कितना भी पैसा बढ़ा लो चाहे कितना भी पैसा घटा लो, जो नमक का मांग घर में है वो उतना ही रहेगा। ये नहीं कि नमक सस्ता हो जाएगा तो तुम जो है ना दो दो किलो नमक सब्जी में रखना शुरू कर दोगे, ऐसा तो करोगे नहीं। या नमक महंगा हो जाएगा तो तुम इतना ही नमक रखोगे, नमक खाए नहीं करेंगे, ऐसा तो नहीं होगा ना, नहीं होगा ऐसा, क्योंकि तो वो इसी में आएगा।
वो इसी में आएगा, याद रखिएगा। जो एग्जाम्पल मैंने दिया, तो समा कीमत कैसा भी हो मांग जो है ना वो बनी रहेगी। ये बेलोचदार, पूर्ण रूप से बेलोचदार है, पूर्ण रूप से। और एक है पूर्ण रूप से लोचदार, यानी कि बहुत ज्यादा, यानी पूर्ण रूप से, उसमें क्या होगा कि कीमत घटने पर मांग की मात्रा अनंत हो जाती है और कीमत बढ़ने पर मांग की मात्रा शून्य हो जाती है, ठीक है। ये यहाँ पे पूर्ण तरीके से परफेक्टली इलास्टिक है, जो E इक्वल्स टू इनफाइनाइट है। E इक्वल्स टू क्या है, इनफाइनाइट है, तो ये परफेक्टली इलास्टिक है। यानी कि कीमत अगर घट जाती है तो मांग कितना होगा इसका कोई हिसाब नहीं है, और कीमत अगर बढ़ जाती है तो मांग एकदम कम भी हो सकता है या जीरो भी हो सकता है कीमत बढ़ जाने के बाद, क्योंकि ये एक ऐसा सामान है जो घर के लिए बहुत ज़्यादा इसेंशियल नहीं है, लेकिन लोगों की चाहत बहुत है, लोगों की चाहत है कि ये होना चाहिए। अब ऐसा सामान का एग्जाम्पल आप हमें बताइए कि जो लोगों की चाहत है होना चाहिए, लेकिन घर में बहुत ज़रूरी नहीं है, इसलिए कीमत अगर घट जाती है बहुत ज़्यादा तो फिर लोग उसको खरीदना शुरू कर देते हैं, और कीमत अगर बढ़ जाती है तो उसको एकदम इग्नोर कर देता है, क्योंकि उसके बिना जीवन चल जाएगा, ठीक है ना। तो ये है आपका आ, क्या बोलते हैं ईडी, ठीक है, जिसमें हमने क्या बताया उसको मैं एक बार रिवीजन आपसे करा दूं, जिसमें हमने आपको बताया, रिवीजन आपको कराता हूं, जिसमें हमने आपको क्या बताया कि ईडी इक्वल्स टू होता है percentage change change in demand, यानी कि डिमांड में परसेंटेज चेंज हो रहा है, और बटा में परसेंटेज चेंज इन प्राइस, ये बात हमने बताया। फिर इसमें हमने बताया कि ये किस किस प्रकार के होते हैं। एक होता है ईडी इक्वल्स टू वन, इसमें क्या होगा कि जितना आपका प्लस माइनस कीमत बढ़ेगी परसेंटेज में, उतना ही डिमांड भी क्या होगा, बढ़ेगा या घटेगा, ठीक है। उसके बाद हमने क्या बताया कि ईडी लेस देन वन, इसमें क्या होगा कि अगर प्लस माइनस दस परसेंट हुआ कीमत में तो जो आ, मांग है उसमें उसमें जो है ना, यहाँ पे बताता हूँ, उसमें ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, कम ही फर्क पड़ेगा। तो यहाँ पे लिख देता हूँ पाँच परसेंट, तो देखो ये कितना है वन बाई टू, यानी लेस देन वन है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद हमने बताया ED equals to ED equals to sorry greater than one, इसमें हमने क्या बताया कि अगर प्लस माइनस प्राइस में 10% की बढ़ोतरी या घटोतरी होती है तो डिमांड में 20% या 30% या 40% कुछ भी लिख सकते हैं। मैं एक एग्जांपल बताता हूं, वो हो जाता है। तो ईडी इक्वल्स टू क्या हो गया, ईडी ग्रेटर देन वन। एक हमने बताया ईडी जो है ना इक्वल्स टू जीरो है। इसमें क्या होगा, इसमें चाहे प्राइस में किसी भी तरीके का परसेंटेज चेंज हो जाए, प्राइस में किसी भी प्रकार का परसेंटेज चेंज हो जाए, डिमांड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डिमांड जितना है उतना ही बना रहेगा, डिमांड जितना है उतना ही बना रहेगा, कोई फर्क नहीं। और एक हमने बताया ईडी इक्वल्स टू इनफाइनाइट, जिसमें हमने क्या बताया कि प्राइस में थोड़ा सा भी चेंज प्राइस में थोड़ा सा भी चेंज डिमांड को बहुत अप कर देगा, या प्राइस में थोड़ा सा भी नुकसान आ, कमी डिमांड को नीचे लेके आ जाएगा। तो ये बात भी आप ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। तो ये पांच मैंने बताया, एक ईडी इक्वल्स टू वन जिसे हमने यूनिट इलास्टिक कहा, यूनिट इलास्टिक कहा, ठीक है, दूसरा कलर से लिख देता हूं मैं, यूनिट इलास्टिक कहा। उसके बाद ईडी लेस देन वन, दो जिसे हमने इनइलास्टिक कहा, इनइलास्टिक बेलोचदार जिसको बोले हैं। उसके बाद हमने बताया ईडी ग्रेटर देन वन, इसको हमने कहा लोचदार यानी कि इलास्टिक बताया, इलास्टिक बताया, ठीक है। ईडी इक्वल्स टू जीरो, तो इसको हमने बताया perfectly, perfectly inelastic, inelastic. और ईडी इक्वल्स टू इनफाइनाइट, इसको हमने बताया परफेक्टली, परफेक्टली इलास्टिक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, तो ये था हमारा थोड़ा सा आपका डिमांड और सप्लाई के बारे में। इसको आप अच्छे तरीके से देख लीजिए, तीन चार पाँच, ठीक है, खूब अच्छे से देख करके और इसको लिख लीजिएगा अपने कॉपी में, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये था हमारा डिमांड। तो हम लोग डिमांड एंड सप्लाई के बारे में बात कर रहे थे और उसके इलास्टिसिटी के ऊपर भी हम लोगों ने बात कर लिया, ठीक है। तो हमारा दूसरा टॉपिक है Indian Tax System, भारतीय कर व्यवस्था। क्या है? भारतीय, भारतीय कर व्यवस्था। जरा इसके बारे में भी एक बार देख लेते हैं। भारतीय कर व्यवस्था, Indian Tax System, भारतीय कर व्यवस्था। बड़ा ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर भी हम दो चार आपको क्या बना देंगे, आ, क्या बोलते हैं उसको, ग्राफ को खींचेंगे। भारतीय कर प्रणाली कैसा है वो हम आपको बताते हैं। देखिए कर क्या होता है, तो कर एक अनिवार्य भुगतान है, ठीक है। जब हम वैदिक एज पढ़े थे तो ये एक वॉलेंट्री था, अनिवार्य नहीं था, और उसको बलि कहा जाता था, जो क्या था, स्वैच्छिक था, स्वैच्छिक, अनिवार्य नहीं था। लेकिन जब हम बात करते हैं आज के डेट में, तो आज ये क्या हो गया, अनिवार्य हो गया, अनिवार्य हो गया। तो कैसे स्वैच्छिक अनिवार्य हो गया, ये बात आप दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए अब हम क्या देखते हैं कि कर के क्या-क्या प्रणाली है अपने देश में, किस प्रकार के आ, क्या बोलते हैं प्रैक्टिसेस किए जाते हैं पूरे दुनिया में टैक्स को लेकर के। तो एक है प्रगतिशील कर प्रणाली यानी प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम, जिसमें आय के वृद्धि होने के साथ कर में भी वृद्धि हो, ठीक है, जहां निर्धन को कम कर और धनी को ऊंचा कर चुकाना पड़ता है, यानी कि आय की वृद्धि के साथ क्या होता है, कर में भी वृद्धि होती है। ये हो गया आपका प्रगतिशील। और एक है प्रतिगामी, इसमें क्या होता है कि आय में वृद्धि के साथ उस पर लगने वाली कर की दर जो है ना क्या होती है, कम होती जाती है। तो जरा उसके बारे में बात कर ले हम लोग। ये क्या होता है देखिएगा कि अगर आपका आय 10 लाख रुपया है तो आपको 5% देना पड़ेगा। मैं एग्जाम्पल से आपको समझाता हूं, ठीक है।
अगर आपकी आय 20 लाख रुपया है तो आपको 10 परसेंट देना पड़ेगा। अगर आपकी आय 30 लाख रुपया है तो आपको 15 परसेंट देना पड़ेगा। आपकी आय 40 लाख रुपया है तो आपको 20 परसेंट देना पड़ेगा। तो ये क्या है? ये प्रगतिशील कर प्रणाली है, प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम है। लेकिन जब प्रतिगामी कर प्रणाली की बात करते हैं तो अगर आपकी आय 40 लाख रुपया है तो आपको कितना 5 परसेंट देना होगा। आपकी आय 30 लाख है तो आपको कितना देना पड़ेगा? 10 परसेंट देना पड़ेगा। आपकी आय 20 लाख है तो आपको कितना दीजिए? पाँच सॉरी पंद्रह परसेंट आप दीजिए। और आपकी 10 है तो आप कितना दीजिए? आप 20 परसेंट दीजिए। ठीक है, तो ये हो गया क्या? प्रोग्रेसिव। मैं यहाँ पे आपको बना देता हूँ, ठीक है। ये हो गया आपका बेटा प्रोग्रेसिव और ये हो गया आपका रिग्रेसिव। रिग्रेसिव मतलब यह है प्रगतिशील और यह प्रतिगामी। कैसे आपको समझ में आ रहा है ना कि 10 लाख रुपया है, 10 लाख रुपया है तो हमको कितना देना है टैक्स? प्रोग्रेसिव में 5 परसेंट और रिग्रेसिव में 20 परसेंट। बीस लाख रुपया है तो प्रोग्रेसिव में 10 परसेंट दोगे, रिग्रेसिव में 15 परसेंट, और 30 लाख रुपया और 40 लाख रुपया। ये बात मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से टैक्स का पैटर्न है प्रोग्रेसिव और रिग्रेसिव का। समझ में आ गया ना कि जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे आपका टैक्स का जो है ना बढ़ते जाएगा प्रोग्रेसिव में, और टैक्स आपको देना होगा ज़्यादा। और जैसे जैसे आपकी इनकम कमेगी वैसे वैसे टैक्स कम होगा। प्रोग्रेसिव की बात हो रही है। और रिग्रेसिव में क्या है, जैसे जैसे आपकी इनकम कम होगी टैक्स आपका बढ़ते जाएगा। इसके पीछे रिग्रेसिव और प्रोग्रेसिव के पीछे थॉट्स क्या बताते हैं? प्रोग्रेसिव के पीछे थॉट्स ये है कि जिसका ज़्यादा इनकम है यानी कि वो बहुत ज़्यादा अमीर है तो उसको ज़्यादा टैक्स देना चाहिए for the development of country. और रिग्रेसिव के पीछे क्या कहानी है कि जिसका इनकम कम है वो ज़्यादा टैक्स दो, क्योंकि ज़्यादा इनकम वाला का परसेंटेज, जैसे कि मान के चलो किसी के पास 10 लाख की इनकम है, 10 लाख की इनकम है, मैं रिग्रेसिव समझा रहा हूँ, और अगर वो 5 परसेंट टैक्स देता है या उसको मान के चलो पच्चीस परसेंट टैक्स देता है तो वो कितना देगा? एक दो तीन चार, पच्चीस, पच्चीस, एक दो तीन चार, कहीं दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, दो लाख पचास हजार रुपया टैक्स देगा। कौन देगा? पच्चीस परसेंट, दस लाख इनकम करने वाले। लेकिन जिसका इनकम एक करोड़ है, एक करोड़ है, ठीक है, कहीं दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, दस करोड़ हो गया। अगर वो पांच परसेंट भी टैक्स देता है तो कितना दे देगा? इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी कि पचास लाख टैक्स दे देगा। तो कहने का मतलब यहाँ पे रिग्रेसिव में यह कहा जाता है कि चूंकि जिसके पास बहुत इनकम है वो अगर टैक्स का कम परसेंट भी देगा तो वो बहुत ज़्यादा मार्केट गवर्नमेंट को योगदान दे देगा, और उससे ज़्यादा अगर हम टैक्स बढ़ा लेंगे तो फिर वो बहुत ज़्यादा दबाव में आ जाएगा। रिग्रेसिव टैक्स में ये कहा जाता है। प्रोग्रेसिव टैक्स में कहा जाता है कि नहीं, जिसका इनकम जितना ज़्यादा है उतना ज़्यादा टैक्स पे करेगा। ठीक है, समझ में आ गया ना? तो प्रोग्रेसिव रिग्रेसिव, प्रोग्रेसिव जितना ज़्यादा इनकम उतना टैक्स पे करो, रिग्रेसिव जितना कम इनकम उतना ज़्यादा, और इनकम जैसे जैसे घटती जाएगी वैसे वैसे टैक्स का रेट आपका बढ़ते जाएगा। एक है आपका ये इंग्लिश में है, ठीक है, वो हिंदी में था। अब एक है यहाँ पे देखो प्रोपोर्शनल टैक्स प्रणाली, प्रोपोर्शनल यानी कि इसमें क्या बोलते हैं, सामुन सामुनातिक समानुपातिक, आय के प्रत्येक स्तर पर समान दर से कर देना पड़ता है। इसका क्या मतलब है कि चाहे तुम 10 लाख रुपया कमाओ 5% ही देना है, चाहे वो 20 लाख रुपया कमाओ 5% ही देना है, चाहे 30 लाख रुपया कमाओ 5% ही देना है। ये कहता है आपका क्या, proportional tax system, proportional tax system. और डिग्रेसिव टैक्स सिस्टम क्या कहता है, डिग्रेसिव डिग्रेसिव का सिस्टम कहता है कि कुछ स्तर तक तो कर की दर में वृद्धि हो, परंतु एक स्तर के बाद ये क्या हो जाएगा, स्थिर हो जाएगा। अब यहां पे एक बात ध्यान में रखिएगा, मैं इस सब को एक जगह समझाता हूं अच्छे से, ठीक है ना, एक खाली सा जगह पे मैं आपको समझाता हूं इसको। चलिए ठीक है, अब देखिए सारे टैक्स सिस्टम को हम यहाँ पे आपको समझाते हैं। पहला मैंने बताया प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेसिव इसमें हमने क्या बताया कि जैसे जैसे आमदनी बढ़ेगी वैसे वैसे आपका जो है ना क्या होगा, टैक्स बढ़ता जाएगा। ये टैक्स है और ये इनकम है। प्रोग्रेसिव की बात हो रही है, यानी आमदनी बढ़ते से, इनकम बढ़ने से टैक्स क्या होगा आपका, बढ़ते चला जाएगा। तो ये बात समझ लो, ये इनकम है नीचे में, इसको 20 लाख कर देते हैं, इसको 30 लाख कर देते हैं, इसको 5% कर देते हैं, इसको 10% कर देते हैं, ये जीरो है, ठीक है, इनकम इन लाख, ये हो गया प्रोग्रेसिव। इनकम बढ़ इनकम बढ़ने से टैक्स बढ़ेगा। रिग्रेसिव, दूसरा क्या था, रिग्रेसिव, तो यहां पे रिग्रेसिव कर लेता हूं मैं, दूसरा रिग्रेसिव। रिग्रेसिव क्या कहता है, रिग्रेसिव कहता है कि जैसे जैसे इनकम आपकी बढ़ेगी आपका जो टैक्स पैटर्न है वो क्या होगा। मान के चलो कि आपका ये इनकम है और ये टैक्स है, तो अगर आपकी इनकम इस जगह पे है, इस जगह पे, तो आपको टैक्स कितना देना पड़ेगा, ये, यानी कि अगर आपकी इनकम यहाँ पे 40 लाख है तो आपको टैक्स कितना देना पड़ेगा, मान के चलो कि यहाँ 20%, ठीक है। लेकिन अगर आपकी इनकम यहाँ पे आ गई, यानी कि ये 20 लाख पे आ गई, तो आपको टैक्स कितना देना पड़ेगा, 20-30%। ये हो गया आपका रिग्रेसिव। अब एक हमने बताया था सामुना समानुपातिक यानी कि प्रोपोर्शनल। प्रोपोर्शनल में क्या था कि चाहे आपके इनकम कितना भी हो, ये नीचे इनकम है नीचे इनकम है। अब आपकी इनकम कितना भी हो, 20 हो, 30 हो, 40 हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको टैक्स जो है ना 20% ही लिया जाएगा, चाहे इनकम कुछ भी हो, यहाँ इनकम हो, चाहे यहाँ इनकम हो, चाहे यहाँ इनकम हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, टैक्स 20% ही आपको देना है। ये क्या था? तीसरा था। तीसरा। चौथा क्या था वो मैं बताता हूं। चौथा, चौथा यहां लेके आ रहा हूं। चौथा क्या था वो देखना बड़ा ध्यान से। चौथा था डिग्रेसिव, ये तो प्रोपोर्शनल है, ये प्रोपोर्शनल है बेटा, ठीक है। यह है प्रोग्रेसिव, यह है रिग्रेसिव, ठीक है, पहला दूसरा तीसरा, ये चौथा, ये क्या है? डिग्रेसिव है, डिग्रेसिव। इसमें क्या था? इसमें था कि एक समय तक, एक समय तक आपका टैक्स बढ़ेगा और उसके बाद इसके बाद कांस्टेंट हो जाएगा। भारत में यही चलता है, मालूम है ना, कि आप मान के चलो आपका ये टैक्स है और आपका ये क्या है, इनकम है, ठीक है, आपका ये टैक्स है और ये आपका क्या है, इनकम है। तो जैसे जैसे आपका इनकम बढ़ेगा वैसे वैसे टैक्स आपका बढ़ेगा वैसे, लेकिन एक समय ऐसा आएगा कि जब आपका इनकम और टैक्स, ये टैक्स जो है ना कांस्टेंट हो जाएगा, इनकम बढ़ते चला जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता है, और टैक्स क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा एक समय के बाद। कुछ समय तक आप देख रहे हैं इनकम बढ़ रहा है तो टैक्स भी आपका बढ़ रहा है, लेकिन यहां पर आने के बाद आप जो है ना कांस्टेंट पे हैं। अब आप कितना भी इनकम करते चले जाएं आपको उतना ही टैक्स पे करना है, कितना भी इनकम करते चले जाए उतना ही टैक्स। तो ये डिग्रेसिव है। तो यहां पर हमने आपको चार प्रकार के टैक्स को समझाया है, टैक्स के पैटर्न को। पहला प्रकार था प्रोग्रेसिव, जिसमें हमने कहा कि किस तरीके से इनकम बढ़ने से टैक्स बढ़ने लगता है, यानी कि टैक्स का रेट बढ़ने लगता है। जैसे जैसे तुम कमाओगे वैसे वैसे टैक्स का रेट जो है ना आपका क्या होगा, बढ़ते चला जाएगा। उसके बाद हमने बताया दूसरा रिग्रेसिव, कि जैसे जैसे आपका इनकम बढ़ती जाएगी टैक्स आपका कम होते जाएगा, तो ये इसका डाउनवर्ड है। उसके बाद हमने बताया प्रोपोर्शनल, मतलब कि आप इनकम बढ़ने के बढ़े या घटे कोई फर्क नहीं पड़ता है, टैक्स जो तय कर दिया गया वही रहेगा, ये प्रोपोर्शनल है, ठीक है। उसके बाद हमने बताया आपको डिग्रेसिव, जिसमें एक कुछ समय तक तो बढ़ता है इनकम के साथ टैक्स, लेकिन उसके बाद फिर वो क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। उसके बाद क्या हो जाता है बेटा, कांस्टेंट हो जाता है। इसको मैं अगर एक बार ऐसे करके एक बाइफर्केट कर दूं तो आपको पता चलेगा ये इसका है, ये यहाँ है, ये यहाँ है, ये यहाँ, ये यहाँ है, ठीक है। ये एक है, ये दो है, ये तीन है, वो चार है, है ना। तो ये चार मैंने आपको टैक्स के सिस्टम को बताया, जो कि अपने इकोनॉमी में एक बार यूज होता है। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है कि डिग्रेसिव टैक्स में क्या होता है, तो आप टिक करेंगे कि इनकम के घटने के साथ टैक्स बढ़ने लगता है। प्रोग्रेसिव टैक्स में क्या होता है, तो आप टिक करेंगे इनकम बढ़ने के साथ टैक्स बढ़ता है, ठीक है, रिग्रेसिव में। और डिग्रेसिव में क्या होता है कि कुछ समय तक टैक्स बढ़ने के साथ बढ़ता है, उसके बाद फिर कांस्टेंट हो जाता है। उसके बाद प्रोपोर्शनल में क्या होता है कि चाहे किसी कितना भी कमाओ, तुमको टैक्स जो फिक्स है वो आपको देना ही पड़ेगा। तो ये करके अलग अलग तरीके हैं जो कि लगाए जाते हैं दुनिया में अलग अलग तरीके से, अलग अलग जगहों पे, ठीक है, टैक्स के अलग अलग पैटर्न। पक्का ना, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, तो ये करके अलग अलग प्रकार हमने आपको बताया और उसको वहाँ पे नोट्स में भी आपको मिल जाएगा। ये आप बना लीजिएगा, ये नोट्स में बना हुआ आपको नहीं मिलेगा, तो इसको आप बना लीजिएगा अपने कॉपी में, ठीक है। इससे पहले भी मैंने कुछ ग्राफ बनाया, उसको भी अपने कॉपी में बना लीजिएगा। और आपको समझ में नहीं आया तो आप भर भर के कमेंट कीजिए, हम फिर से बताएंगे, फिर से समझाएंगे, आपको खूब अच्छे से समझाएंगे। पक्का, कोई दिक्कत नहीं। चलो, तो आज के क्लास को हम रोकते हैं। Thank you, thank you very much.